दीजीपी पंजाब का आदेश कल तक संभालें ग्यारा अधिकारी अपना कारिबार पंजाब पुलिस के डीजीपी श्रिदिनकर गुपता ने एक आदेश जारी कर पुलिस के ग्यारा अधिकारियों के तबादले किये हैं बदले गए अधिकारियों में हरवन्त कौर को स्पी मुख्यालय मलेर कोटला, हरमीत सिंग हुंदल को स्पी इन्वेस्टिगेशन मलेर कोटला, हर कमल कौर बराड को स्पी इन्वेस्टिगेशन पत्याला, केसर सिंग को स्पी पीबियाई पत्याला, संधीप वडेरा को डीएस से इंवेस्टिगेशन मलयर कोट्ला विल्यम जेजी को ڈ एस पी एस्डी मलेर कोट्ला संजीव कुमार को । बदले गई 11 पुलिस अधिकारियों में से sout पुलिस अधिकारियों को ≤ नए बनाए जिले मलेर कोट्ला में तैनाती दी गई है जबकि ≤ जिले मलेर कोटला में DC वा SSP की नियुक्ति पहले ही की जा चुकी है मलेर कोटला को जिला बनाने में क्याबिनेट मंतरी रजिया सुल्ताना का खास योगदान रहा है जिनोंने समय समय पर मलेर कोटला को जिला बनाने की मांग की है वहीं DGP द्वारा बदले गए पुलिस अधिकारियों को सोमवार 7 जून तक नई जगे पर अपना कारिबार संभालने का भी आदेश दिया गया है